संजू सामसन के बारे में एक्सर कहा जाता है कि संजू सामसन इंडिया के सबसे अनलकियस खिलाडियों में सेख है लेकिन सिर्फ कहानी इतनी नहीं है संजू सामसन अनलकी है ये कई मामलों में सच हो सकता है लेकिन एक सच ये भी है कि सही मौकों पर संजू सैमसन चलते नहीं है अब दलीब ट्रॉफी में देख लीजे दलीब ट्रॉफी में संजू सैमसन का सेलेक्शन नहीं हुआ था बहुत सारे सवाल सोशल मीडिया पर हम सब ने उठाए लगातार ये पूछा कि क्या साथ में भी संजू सैमसन की जगे नहीं बनती है और वो ट्रॉफी जहां से इंडिया की टेस्ट टीम का सेलेक्शन होना है आगे भविश में संजू सैमसन को जब काफी सोशल मीडिया पर शोर के बाद मौका मिला तो संजू सैमसन ने उस मौके को फिर गवा दिया और ये पहली बार नहीं है इससे पहले भी कई बार हो चुका है जब संजू सैमसन को अच्छे मौके मिले और संजू सैमसन ने वो मौके गवाए और वो एक-दो मैच के मौके संजू पर भारी पड़ गए उदाहरण के तौर पर आप याद कीजिए इंडिया वर्सेस बंगलादेश T20 वर्ड कप में प्रैक्टिस मैच होता है संजू सैमसन से उपनिंग करवाई जाती है रशब पंत एक नमबर पर आते हैं तीन नमबर पर और उसके बाद संजू जीरो पर आउट हो जाते हैं रशब उस मैच को कैच कर जाते हैं और रशब उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं कि बल्ले-बल्ले हो जाती है पूरा वर्ड कप वो खेल लेते हैं संजू बाहर सिर्फ पानी पिलाते रह जाते हैं हाल-फिलाल में श्रिलंका के सामने टी-20 सिरीज थी संजू सेम्सन का सेलेक्शन वहां पर भी हुआ दो मैच खिलाए गया दोनों मैच में संजू सेम्सन ने खाता नहीं खुला अगली टी-20 सिरीज में वो होंगे नहीं होंगे इस बारे में कोई कह नहीं सकता और अब दलीब ट्रॉफी अब दलीब ट्रॉफी इस साल भारत के तमाम स्टार प्लियर खेल रहा है इस वक्त इसका मौका गवा दिया संजू सेम्सन जिन्हें पहला मैच नहीं खिलाए गया था उन्हें जब दूसरा मैच खिलाए गया तो पहली पारी में वो कुछ खास नहीं कर पाई और पांच निन बना कर आउंट हो गया संजू सामसन को समझना पड़ेगा कि सिर्फ फैंस के बल्बूते वो टीम इंडिया में जगा नहीं बना सकते हैं उन्हें ऐसे तमाम मौकों को यूटलाइस करना होगा बार बार बात चलती है जस्टिस फार संजू सामसन बड़ कैसे जस्टिस हो संजू सामसन की हर बार की वही कहानी है आई पेल ने परफॉर्म करते हैं टीम इंडिया में सेलेक्ट होते हैं लंबे समय की बाद मौका मिलता है फिर फेल जाते हैं परफॉर्म करने से ड्रॉप कर दियाते हैं गुमनाम हो जाते हैं और फिर ये पूरी कहानी रिपीट हो जाती है शुर्वात मिंजर साम ने कहा सेलेक्शन नहीं हुआ जस्टिस फॉर्स अन्यूस आमसन चला फिर मौका मिला पांच रन आठ गेंद में और वो बाहर हो जाते है स्रिलंका में भी वह था ODI स्रीज में सेलेक्शन नहीं हुआ था जस्टिस फॉर्स अन्यूस आमसन चला मौका मिला पहले मैश में पहली बॉल पर आउट दूसरे मैश में चार बॉल पर आउट ये बहुत-बहुत इशूस है पहले T20 वड़कव मौका नहीं मिला था फिर वाम-प नैच मौका मिला एक रंग छे बॉल पर आउट अब प्रॉब्लम ये है कि Sanju Samson कहां ते चलेंगे Sanju Samson को समझना पड़ेगा कि बड़ी पारिया उन्हें खेलना पड़ेगा IPL अपनी जगहां पर है बट अगर आपको consistency नहीं है आप में तो फिर बहुत मुश्किल है और उन्हें ये समझना पड़ेगा कि बिना consistency काम नहीं चलने वाला He has to understand this लंबे समय के बाद आपको मुका मिला था एक इंपॉर्टेंट मुका था आपको utilize करना चुए था बट आपने utilize नहीं किया and that's very painful Sanju Samson के fans के लिए के वल 5 तर बना कर consistency is the key to success रशाप पंद को मौका मिला था बंगलादेश को सामने एक मैच परफॉर्म के वर्टकप के लिया दलीब ट्रॉफी में आए पहली पारी फ्लॉप थे सेकेंड पारी में अचा तक थोग दिया इशान किशन शांदार खेल रहे राहूल ने भी ठीठा खेला है ऐसे में संजू को अगर अपनी जगे बनानी है तो फिर बल्ली को बोलना पड़ेगा सोशल मीडिया पर जो लोग बोल रहे हैं वो अपनी जगाप बार है बट कि प्लीज आपको समझना पड़ेगा कि आपको परफॉर्म कर रहा है वरना मुश्किले बढ़ जाएंगे आपको क्या लगता है संजू सैंसन वाकई में अपरचुनिटी स्कोर है अब तक कभी वो टेस्स नहीं खेल पाएं